तो गाइस स्वागत है आप सभी का एक न्यू वीडियो में। और जैसे कि हमें पता है फाइनली बैकलैश के लिए अब बस कुछ ही दिन रह चुके हैं और ऐसे में डब्ल्यू ने ऑलरेडी सारे मैचेस को कंफर्म कर दिया है। तो आज की इस वीडियो में मैं उन्हीं मैचेस के विनर प्रेडिक्शन करने वाला हूँ, यानी मेरे अकॉर्डिंग किस मैच का क्या रिजल्ट होगा। तो ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगी, वीडियो में एंड तक बने रहिए। तो मेरा नाम है Aman, आप देख रहे हैं Wrestle Bug. तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस सबसे पहले मैच की बात करें तो ये होने वाला है Bayley versus Tiffany Stratton versus Naomi के बीच for the W W women's championship. अब भाई ये मैच भी काफ़ी अच्छा खासा मैच होने वाला है, क्योंकि भाई टिफनी को हम मेन रोस्टर पर रेसल करते हुए देखेंगे और भाई साथ ही साथ नओमी ने भी इतने टाइम बाद रिटर्न किया था तो उन्हें भी एक अच्छा मोमेंट मिल रहा है। और भाई बेली तो अभी अभी चैंपियन बनी है, तो भाई मैच तो ये काफ़ी कमाल का होगा ही। लेकिन अगर हम यहाँ पर विनर की बात करें तो भाई मुझे लगता है यहाँ पर बेली स्टिल अपनी चैंपियनशिप को रिटेन करने वाली है, क्योंकि अभी अभी वो चैंपियन बनी है तो मुझे लगता है डब्ल्यू डब्ल्यू इतनी आसानी से भाई उन्हें हरा देगी। इतने लंबे टाइम बाद वो चैंपियन बनी है तो इतनी आसानी से तो वो नहीं हारने वाली, थोड़ा लंबी टाइटल रेंज तो उनकी रहने वाली है। तो मेरे हिसाब से तो भाई यहाँ पर बेली हराने वाले हैं टिफनी स्ट्रेटॉन एंड नओमी को और वो रिटेन कर जाएंगी अपनी डब्ल्यू डब्ल्यू वुमेन्स चैंपियनशिप। अगले मैच की बात करें तो भाई मुझे नहीं पता आप इस मैच के लिए कितने ज़्यादा एक्साइटेड हैं या फिर नहीं है, लेकिन मैं इस मैच के लिए सच बताऊं तो बिल्कुल भी एक्साइटेड नहीं हूँ। और ये मैच होने वाला है भाई हमारी Kabuki Warriors versus Bianca Belair and Jade Cargill के बीच उनकी W W women's tag team titles के लिए। तो भाई टैग टीम टाइटल्स का तो वैसे भी बेड़ा गर्क हो ही रखा है, किससे फर्क पड़ता है यार कौन जीते कौन हारे, मतलब कुछ सेंस ही नहीं बनता। डब्ल्यू डब्ल्यू इस चैंपियनशिप को लेकर तो आ गए, लेकिन डब्ल्यू डब्ल्यू ने उतने अच्छे से इस चैंपियनशिप को बिल्ड नहीं किया। लेकिन चलो वो बातें छोड़ो, हम आ जाते हैं मेन मुद्दे की तरफ, अपनी प्रिडिक्शन की तरफ। तो भाई मेरे हिसाब से यहाँ पर बियांका ब्लेयर और जेड कारगिल कहीं ना कहीं इस मैच को जीतने वाली हैं, क्योंकि भाई दोनों सुपरस्टार काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है यार। अगर हम आस्का और यहाँ पर कायरी सेन के सामने देखें तो ये दोनों काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नजर आ रही है, तो मेरे हिसाब से ये चैंपियन बनने वाली है और कुछ टाइम तक डब्ल्यू डब्ल्यू इन्हें चैंपियन रखेगी, उसके बाद हो सकता है इनका ब्रेकअप हो जाए और फिर भाई इनके बीच हमें कोई फ्यूड देखने को मिले। बाकी मुझे लगता है भाई ये दोनों यहाँ पर हमें न्यू चैंपियन बनते हुए नजर आएंगे। अगले मैच की बात करें तो भाई हाँ ये एक इंटरेस्टिंग मैच होने वाला है, क्योंकि भाई हमारे मेन इवेंट जे ऊसो यहाँ पर चैलेंज करने वाले हैं हमारे डेमियन प्रीस्ट को, जो कि हमारे वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियन है। और ये मैच भी वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियनशिप के लिए होने वाला है, तो भाई चैंपियनशिप मैच है तो बड़ा मैच तो होगा ही। साथ ही साथ भाई जे ऊसो जिस तरह से हमें देखने को मिल रहा है, काफ़ी ज़्यादा मज़ा इस मैच में आने वाला है। कहीं ना कहीं भाई वो चैंपियनशिप डिजर्व करते हैं, लेकिन जहाँ तक मुझे लगता है भाई अभी डब्ल्यू डब्ल्यू उन्हें चैंपियन नहीं बनाने वाली। अगर वो बनेंगे भी आगे जाकर तो मिड कार्ड टाइटल उन्हें कोई मिलेगी, या तो वो इंटर कॉन्टिनेंटल चैंपियन बनेंगे या फिर यूएस चैंपियन बनेंगे। लेकिन मुझे लगता है अभी उनका वर्ल्ड चैंपियन बनने में थोड़ा सा टाइम है, क्योंकि डब्ल्यू डब्ल्यू ऐसे ही करती है यार, एकदम से उन्हें डब्ल्यू डब्ल्यू भाई मुझे नहीं लगता कि वर्ल्ड चैंपियन बनाएगी। पहले डब्ल्यू डब्ल्यू उन्हें टेस्ट करेगी, मिड कार्ड चैंपियनशिप देगी, अगर वो उसमें भी अच्छा परफॉर्म करते हैं तो उसके बाद हो सकता है कि डब्ल्यू डब्ल्यू उन्हें वर्ल्ड टाइटल देने का सोचे। बाकी जहाँ तक मुझे लगता है इस मैच में भाई डेमियन प्रीस्ट की जीत होने वाली है और वो यहाँ पर हराने वाले हैं हमारे मेन इवेंट जे ऊसो को।
और इसी के साथ वो रिटेन भी कर जाएंगे अपनी वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियनशिप। अगले मैच की बात करें तो भाई ये एक काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग मैच होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर हमारे the American Nightmare Cody Rhodes अपनी अनडिस्प्यूटेड यूनिवर्सल चैंपियनशिप को डिफेंड करने वाले हैं अगेंस्ट हमारे the phenomenal one AJ Styles के बीच। और ऐसे में भाई कोडी रोड्स का ये चैंपियन बनने के बाद पहली बार अपनी चैंपियनशिप को डिफेंड करना होगा, तो देखना ये होगा कि भाई किस तरह से कोडी रोड्स यहाँ पर इस मैच में परफॉर्म करते हैं और क्या भाई वो फैंस की एक्सपेक्टेशन से मतलब बराबरी कर पाते नहीं कर पाते, उतना डिलीवर कर पाते नहीं कर पाते। साथ ही साथ एजे स्टाइल्स और कोडी रोड्स की मैच की अभी उतनी हाइप तो नहीं है, लेकिन भाई उम्मीद है कि आने वाले स्मैकडाउन में डब्ल्यू डब्ल्यू कुछ ऐसा कर देगी भाई जिससे थोड़ी तो हाइप इस मैच की बनी जाए और हम फैंस इस मैच के लिए एक्साइटेड हो जाएं। बाकी यार मैच अगर हम रेसलिंग वाइज देखें तो काफ़ी ज़्यादा कमाल का होगा, क्योंकि एजे स्टाइल्स भाई एक काफ़ी कमाल की सुपरस्टार हैं, कोडी रोड्स की भी भाई रेसलिंग काफ़ी ज़्यादा कमाल की है, तो मैच तो ये काफ़ी ज़्यादा कमाल का होगा ही। लेकिन अगर हम यहाँ पर बात करें भाई विनर की, तो मुझे लगता है भाई अभी हमारे the American Nightmare Cody Rhodes इतनी जल्दी इस चैंपियनशिप को हारने वाले हैं, क्योंकि अभी अभी वो चैंपियन बने हैं और भाई डब्ल्यू डब्ल्यू कहाँ उनको टॉप गाय के तौर पर रख रही थी, तो इतनी जल्दी तो वो नहीं हारने वाले डब्ल्यू डब्ल्यू। भले ही फैंस उन्हें धीरे धीरे उन पर टर्न करना शुरू कर दिया हो फैंस ने, लेकिन डब्ल्यू डब्ल्यू उन्हें थोड़ा सा भाई उनको मौका तो देगी और कुछ टाइम मुझे लगता है एक दो तीन प्रीमियम लाइव इवेंट तो डब्ल्यू डब्ल्यू देखेगी भाई कोडी रोड्स किस तरह से परफॉर्म करते हैं। बाकी उसके बाद हो सकता है कि कोडी रोड्स अपनी चैंपियनशिप हार जाएं, लेकिन अभी तो भाई वो अपनी चैंपियनशिप नहीं आने वाले और मेरे हिसाब से भाई वो यहाँ पर हराने वाले हैं एजे स्टाइल्स को। तो गाइज अब बात कर लेते हैं हमारे फाइनल मैच के बारे में, जो कि होने वाला है हमारे the Viper Randy Orton and भाई हमारे Kevin Owens versus Solo Sikoa and Tama Tonga के बीच। अब देखो ये मैच इसलिए ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि भाई टामा टोंगा को हमने रसल करते हुए नहीं देखा है। भले डब्ल्यू डब्ल्यू के बाहर उन्होंने रसल किया होगा, लेकिन यार मतलब ज़्यादातर जो लोग हैं जो डब्ल्यू डब्ल्यू देखते हैं वो अभी टामा टोंगा से सही से इंट्रोड्यूस नहीं हुए हैं कि भाई किस तरह की वो रेसलिंग करते हैं, किस तरह के वो सुपरस्टार हैं। तो वो हमें देखने को मिलेगा बैकलैश में कि भाई टामा टोंगा की रेसलिंग किस तरह की है। साथ ही साथ स्टोरी लाइन में भी हमें काफी सारे ट्विस्ट एंड टर्न्स देखने को मिल सकते हैं बैकलैश में। और भाई रैंडी ऑर्टन और केविन ओवेंस इस मैच में है, सोलो सिकोआ है, तो भाई इंटरेस्टिंग तो ये मैच होने ही वाला है क्योंकि भाई परफॉर्मेंस हमें पता है रैंडी ऑर्टन और भाई केविन ओवेंस कभी निराश कर ही नहीं सकते, तो मैच काफी ज्यादा कमाल का होगा ही। बाकी अगर मैं यहाँ पर विनर की बात करूँ तो भाई मेरे हिसाब से यहाँ पर सोलो सिकोआ और टामा टोंगा विनर हो सकते हैं, क्योंकि यार जो ये नई ब्लड लाइन है ये डब्ल्यू डब्ल्यू ने अभी अभी बनाई है, तो ऐसे में ये तो नहीं होगा कि भाई सोलो सिकोआ को इतना पुश दे रहे हैं वो लोग, टामा टोंगा को इतना स्ट्रॉन्ग दिखा रहे हैं, तो एकदम से भाई हरा देंगे तो क्या ही मतलब सेंस बनेगा भाई। आगे जाकर इन्हें रोमन रेंस के साथ फ्यूड करनी है, दी उसोस के साथ फ्यूड करनी है, तो कुछ सेंस बनेगा नहीं अगर यहाँ पर टामा टोंगा और सोलो सिकोआ हार जाते हैं, क्योंकि आगे जाकर भाई इनके लिए डब्ल्यू डब्ल्यू के काफ़ी बड़े प्लान्स हैं, एक दो साल पूरी स्टोरी लाइन चलने वाली है, तो ऐसे तो डब्ल्यू डब्ल्यू इन्हें हरवाएगी नहीं भाई। ये भी इनके जीतने का रीज़न ये भी हो सकता है कि हमें यहाँ पर जैकब फाटू का भी डेब्यू देखने को मिला, क्योंकि काफ़ी टाइम से ऐसे रूमर्स आ रहे हैं कि जैकब फाटू फाइनली डब्ल्यू डब्ल्यू के साथ साइन तो वो ऑलरेडी हो चुके हैं, लेकिन अब ये रूमर्स आ रहे हैं कि काफ़ी जल्दी वो हमें टीवी पर अपीयर होते हुए नजर आएंगे और काफ़ी जल्दी उनका यहाँ पर डेब्यू होने वाला है। तो क्या पता वो जगह बैकलैश ही हो और भाई बैकलैश में जैकब फाटू यहाँ पर सभी को सरप्राइज करें और वही यहाँ पर रीजन बने सोलो सिकोआ और टामा टोंगा की जीत का। बाकी मेरी प्रिडिक्शन यहाँ पर टामा टोंगा और सोलो सिकोआ के लिए होगी कि वो यहाँ पर रैंडी ऑर्टन और केविन ओवेंस को हराने वाले हैं। आपके इस पर क्या थॉट्स है आप कमेंट करके बता सकते हैं। साथ ही साथ आप कमेंट करके और भी अपनी प्रिडिक्शन बता सकते हैं भाई, जितने भी मैचेस है चार पांच मैचेस सबकी प्रिडिक्शन आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। बाकी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते रहेंगे ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।